नमस्कार दोस्तो मेरा नाम दीपगल हुनिए और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको एक बहुती बहतरीन भजन जिसका नाम है जिस भजन में आमका नाम नहों उस भजन को गाना ना चाहिए वो किस परकार से हार्मोनिय में कीवोट पर प्लिए करते हैं यह मैं आज आपको बताऊंगा तो दूस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं अगर आपने मेरी योट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और दबाईए बैल आइकन को तो दोस्तों हम सुरू करते हैं इस वीडियो को पहले में आपको एक बार बजा कि दिखा देता हूं उसके बार स्लोली स्लोली समझाओंगा जिस बजन में राम का नाम नहों उस बजन को गाना ना चारी है जिस बजन में राम का नाम ना तो दोस्तों हमें यहां से सुरू करना है इस वीडियो को और पहल से सुरू करेंगे जिस बजन में राम का तो देखें जिस बजन में राम का नाम नहों उस एक बार फिर से देख लेजी जिस बजन में राम का नाम नहों उस जिस बजन में राम का नाम नहों उस बजन को गाना ना चारी है तो दोस्तों एक बार फिर से देख लेजी मैं आपको एक बार पूरा बजा के दिखा देता हूं तो यहां से सुरू किया था हमने जिस बजन में राम का नाम नहों उस बजन को गाना ना चाहिए और अब हमने यहां से सुरू करना है तो देखें जिस बजन में राम का देखें कारे-कारेगा मा-मा-मा-मा-मा पामागा जी से बजन में राम का जी से बजन में राम का फिर नाम नहों-नाम नहों देखें से जी…. नाम ना हो, नाम ना हो, फिले उस भजन को गाना ना चाहिए, उस भजन को गाना ना चाहिए, उस सभजन को गाना चाहिए, उस भजन को गाना चाहिए, यहां पर क्रोस बन रहा है, देखिये, उस भजन को गाना चाहिए, तो एक बाँ पुटा दिख लिए है, जिस भजन में राम का नाम नहों उस भजन को गाना ना चाहिए उस भजन को गाना ना चाहिए तो इतना हो गया उसके बाद जो हमने पहली लाइन वजाई थी यहां से पास से शुरू की थी उसी लाइन में उसी सेम सर्वर्म पे बजाना है चाहे बेटा कितना प्यारा हो उसे सर पे चलाना ना चाहिए प्यारा हो उसे सर पे चलाना ना चाहिए फिर है चाहे बेटी कितनी प्यारी हो उसे घर गर घुमाना ना चाहिए तो वह हम यहां से बजाएंगे जहां से बजन में आपका ना हो बजाएथा दूस प्लैन से मोई है देख लिजे चाहे बेटी कितनी प्यारी हो उसे घर घर घुमाना ना चाहिए तो उसके बार नेट लेन चाहे जिसमाने हमको जनम दिया उसके दिल को दुखाना ना चाहिए जिस पिदाने हमको पाला है उसे कभी रूलाना ना चाहिए नेख लाइन देख लिजे जिसमाने हमको जनम दिया दि उसके दिल को दुखाना ना चाहिए जिससे पिताने हमको पाला है उसे कभी रूलाना ना चाहिए बहुत सिंपल वाजन है अगर आप सही तरीके से सीखेंगे तो जल्दी सीख जाएंगे और इतना ही है वाज बचन अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे यूटिब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं उन दोस्तों को मेरे सब्सक्राइब कर लिया है तो दोस्तों मिलते नेक्ट वीडियो में